लेडी दबंग के नाम से मशूर पथरिया विधायक रामबाई परिहार की मुश्कलने कम होने का नाम नहीं ले रही हैं बस्पा विधायक के पती गोविन सिंग और देवर पर भी कॉंग्रस नेता देवेंदर चौरासिया की हत्या का आरोप है पुलिस ने दोनों के सिर पर पहले 10.000 रुपगा इनाम रखा था पर अपरदियों की संख्या और फरारी के चलते पुलिस ने इनाम की संख्या बढ़ा कर 25.000 कर दिए पुलिस के इस फैसले के बाद माना जा रहा है कि गोविन सिंग के अलावा रामबाई के लिए भी मुश्किलें बढ़नी ते हैं लोग सब चुनाओं के लिए कॉंग्रस ने शुकरवार रात चार और नामों की घुश्डा कर दी है हमें मेली जानकारी के अनुसार शत्तिसगड में कॉंग्रस राइपुर से प्रमो दुवे को मैदान में उतार रही है तो वहीं राजनाद गाउं से भोलाराम साहू का नाम सामने आ रहा है महासमुंद से धनेंदर साहू और विलासपुर से अटल श्रीवास्ता का नाम तै किया गया है राजनाद गाओं से बोलराम साहु जो की साहु समाज में सक्रिय रही है और खुझी के पूर विधाईक भी रही है पर कॉंग्रिस ने यहाँ जातिगण समीकरण के तहत उन्हें मैदान में उता रहा है टिकेट वितरन से पहले राजनांद गाउं में साहू समाज ने मुख्यमंतरी भूपेश बगेल से मिलकर साहू समाज के सदस्य को टिकेट देने की मांग की थी जिसमें आज मोहर लग गई है और साहू समाज की ओर से राजनांद गाउं लोकसभा में प्रत्याशी परताव सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार एक गुप्त बैटक में राजनांद गाउं से डॉक्टर रमन सिंग को चनाव लडाने की बात सामने आई है अब देखना ये है कि भाजपार राजनांद गाउं लोकसवा छेतर से किस चहरे पर दाव लगाती है 12 सिवरी में शुकरवार रात अग्याद चोरों ने एक स्कूल में घुसकर स्कूल परिसर की टेबल और अलमारी को आखे हवाले कर दिया वहीं अलमारी में रखे सरकारी रस्तावेस और 10,000 रुपे के महतपून कागज़ाद जलकर खाक हो गए जानकार की माने तो तीन दिन बाद होली की चुटी खतम होते ही जब प्राचारे सोबेतस बचे स्कूल पहुँचे तो स्कूल की एक खिड़की पुरी तरह तुटी हुई मिली जब स्कूल के अंदर प्रवेश कर खिड़की से छांक कर देखा तो परिसर में रखे टेबल और अलमारी जली पड़ी थी जिसके बाद पुलिस को सुचना दी गई मौके पर पहुँची पुलिस ने अग्याच्चोरों के खिलाफ मामला दर्च कर चांच शुरू कर दी है विदीशा में बैंक के करमचारियों के आकर धमकाने और उनके आत्मत्या करने या फिर पैसा वापिस देने की बात कहने पर करया खेडा रोड निवासी युवक ने फांसी लगाना आसान समझा शनिवार सुबह करीबन साड़े पांथ वजे युवक ने घर में ही फांसी लगा ली वही परजनों ने पी-म के बाद शफ को उसी बैंक इंडिया शेल्टर के सामने रखकर तीन घंटे तक हंगामा किया जिस बैंक से लोन लिया गया था परजनों के मताबिक लोन मामूली सथा पर उसकी आधी राशी बड़े लोन का लालस दे कर पापस ले ली गई थी बैंक से बार-बार लोन चुकाने के लिए बनाए जा रहे दवाब के कारण मजदूर राजेश पालिया ने तीन बच्चों और पत्नी को छोड़ कर फांसी लगा ली वही परजनों ने लाश को बैंक के सामने रखकर हंगामा करने की सूचना जब पुलिस को मिली तो सिवल लाइन टी आई राजेश सिना तैसील दर आश्तोष शर्मा, सीएसपी भारत बूशन शर्मा, स्डेम प्रभीन यादव भी मौके पर पहुंचे जहां उन्होंने जांच का आश्वासन देते हुए बैंक कर्मी के खिलाफ एफाई यार दर्चकर मामले की जांच करने की बाद कहीं और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है कि निता प्रतलिपक्ष कोपाल भारगव के पुत्र भाजपा निता अभिशेख भारगव ने लोगसभा से अपनी दावेदारी वापस ले ली है उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर अपनी तस्फीर के साथ एक बयान दिया है अभिशेख लिखते हैं कि आदर्निय मोदी जी और आडवनी जी के वंशवात के विरुद दिये गए बयान के बाद स्वयम में अपरादबोध महसूस कर रहा हूँ इतने बड़े संकल्प को लेकर पार्टी राष्ट हिद में एक युद्ध लड़ रही है और सिर्फ अपने व्यक्तिकत स्वार्थ के लिए उस संकल्प की सिद्धी के रास्ते में रुकावट बनू यह भार्टी जन्ता पार्टी का कारगरता होने के नाते मेरा सौविमान मुझे इजादत नहीं देता मुंदिल खंड की तीन सीटों दमो सागर खजराओ से विचारद मेरा नाम केंदर चनाफ समीती को भीजा गया है मुझे इस लायक समझने के लिए जबी पार्टी के वरिश जनों का मैं हिदय से कोटी-कोटी अभार व्यक्त करता हूँ परंतु आज पुना जैसा कि मैंने कुछ दिनों पूर्व ही सारवजनिक तौर पर कहा था कि परिवार वात्ता कलंग लेकर मैं राजनीती नहीं करना चाता हूँ अतहव अंचवाद और परिवाद के खिलाफ राष्ट हित और पार्टी हित में लोगसभा की दाविदारी में सोयम को प्रतक करते हुए अपनी दाविदारी वापस लेता हूँ मेरे अस्तान पर पार्टी के किसी अन्य समर्पित कर्मट कारकरता के नाम पर पार्टी विचार करे यही मेरा निवेदन है धन्यवाद इस बयान के बाद यह तैह हो गया है कि अभिशेक भारगाव अब लोगसभा की दोड़ से बाहर है साथ ही अब दमों से प्रलाद पटेल की लोगसभा में दावेदारी की खबर आ रही है वही सागर की सीट को अभी होल्ड पर रखा हुआ है लोगसभा के लिए जैसे ही कॉंगरस के नाम जारी हुए तो लोगों की नजर बिलासपुर की लॉस सीट पर टिक गई बिलासपुर में इस बार कॉंगरस ने अटल श्रीवास्तव को मौका दिया है अटल पिछले दो विधानसभा चनाओं में भी टिकेट की मांग कर चुके हैं लेकिन पहली बार पार्टी ने लोगसभा चनाओं के लिए उनके नाम पर महर लगाई है अटल श्रीवास्तव ने इंजिनरिंग की पढ़ाई की है और छातर जीवन से ही उनका चुकाफ कॉंगरस पार्टी की दर्ग था और सियम भूपेश बगेल के बेहत करीबी माने जाते हैं अटल श्रीवास्तव के पिता होटी कल्चर विभाग में एक्जिक्यूटिव इंजिनर के पतपर हैं विलासपर लॉज सीट के लिए कॉंगरस पार्टी ने अटल श्रीवास्तव के अलावा विजय पांडे वा कुछ अन्य नेताओं के नाम को भी प्रमुकता से उचाला जा रहा था लेकिन आखिरकार अटल पर ही भरोसा जटाया गया बीते विधानसभा में विलासपर से टिकेट ना मिलने की सिती में अटल खेमे के लोगों ने खासी नाराज भी जदाई थी जिसकी शदी पूर्ती के रूप में लोकसभचनाओं को अब देखा जा रहा है लाड़कोई में आदैवासियो ने होली के अगले दिन धूमढाम से तयोहार वनाया जिसमें गाड़ समाच के आदैवासियो ने मेगनात्बाबा की पूजा-अर्शना की जानकारी की माने तो यह तेवार आदिवासी उने मेगनाद बाबा से किसी आपत्ती या परशानी के समय माने गई माननेता और उस मन्नत को पूरा होने पर आदिवासी गौड समाच मेगनाद बाबा की पूजा करता है वही अपनी और अपने परिवार की कुशलता के लिए प्रात्मा भी करता है सांती जत्रा मेले में मनोरंजन के लिए तरदरके जूले और कई दुकाने में लगी नजर आई वहीं सुरक्षा के लिए भी कड़े इंसलाम किये गए और एक ताजे घटनागरम में जानकारी लगी है कि छिनवाड़ा की अमरवाड़ा विधान सवा सीट से गुणवाना गड़तन पार्ति के विधायत रह चुके मनुहन साह बट्टी अब भाचपा की और से छिनवाड़ा लोग सवा क्यों मीदवार होंगे सनिवार को इसकी घोस्टा भी हो सकती है सूत्रों की माने तो बट्टी भाचपा में सामेल होकर छिनवाड़ा लोग सवाचुनाओ लड़ेंगे मनुहन साह बट्टी छिनवाड़ा ही नहीं बलकि मत्विदेश के अधिवासी इलाकों में कॉफी पापुलर नेता है और गुनवारना गर्तन पार्टी के ठीकर पर चुनाओ लड़ सकते हैं बलकि 2018 की विधान सवा चुनाओ में अमरवाड़ा विधान सवा सीट से विजेपी के कंडिडेट को पषाड कर दूसे नमबर पर भी रहते जानकारों का कहना है कि मन्मुहन साहिब अटी को उमीदवार बना कर भाजपा ने कॉंग्रिस के सामने तगड़ा दाव केला है और अगर मन्मुहन साहिब अटी का वोट बैंक और विजेपी का अपना जनाधर जुड़ी आएगा कि दिग्व जैसें भोपाल से उमीदवार होंगे आपको बतातें कि भोपाल सीट भाजबा का गड़ मानी जाती है और काफी अरसे से कॉंग्रेस यहां से जीत के लिए तरस रही है जानकारों का कहना है कि दिग्व जैसें को भोपाल से चुनाव लड़ा कर कमलनाथ एक तीर से दो निशाना लगाना चाह रहे है अगर दिग्व जीत गए तो यह सीट कॉंग्रेस की उपलब दी और कमलनाथ की वावा और अगर हार गए तो दिग्व जैसें ने इंदोर से स्पीकर फोन पर कायर करताओं के सामने कमलनाथ से बात की थी तबी से कमलनाथ दिग्व जी राजा को घेरने की कोशिश में थे और कटिन सीट से लड़ने का चैलेंज भी उसी का हिस्सा था दिग्व जैसें अक्सर राष्टी स्वैम सेवक संग और हिंदू आदी संगटनों के खिलाब बयान वाजी करते रहते हैं इसी कारण से दिग्व जैसें की अक्सर हिंदू विरूधी शवी बन जाती है वो पाल लोग सवा सीट से कॉंग्रेस उमीदवार के रूप में दिग्व जैसें का नाम सामने आने के बाद से इस बात की चर्शा तेज हो गई है कि बीजेपी यहां से साध्वी प्रग्या को दिग्गी राजा के सामने मैदान में उतार सकती है हलाकि पहले उमा भारती को भी दिग्गी राजा के सामने चुनाओ लड़ाने की बात सामने आई थी झाल झाल